Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 24 की counseling MCC और state quota की 24 जुलाई से स्टार्ट होनी थी, लेकिन हम सबको इस बात का पता है कि सुप्रीम कोर्ट के अकॉर्डिंग NEET 24 का रिवाइज्ड रिजल्ट जारी होगा और उसके बाद में counseling स्टार्ट होगी, इसलिए ये 24 से counseling नहीं हो पाई है। अब ये counseling कब से होगी और इसमें कितने दिन और डिले होगा, तो इसके विषय पर इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि ये counseling कब स्टार्ट होगी। तो counseling की इंफॉर्मेशन से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप counseling के बारे में जानकारी चाहते हैं कि all india quota की, स्टेट की, ayush वेटनरी की, सभी की counseling के बारे में जानकारी चाहते हैं तो इसके लिए हमारी बुक अवेलेबल है। यानी कि MCC all india quota 15% all India quota के लिए भी बुक अवेलेबल है, state quota के लिए भी है, ayush वेटनरी के लिए भी बुक अवेलेबल है। तो इसको आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाउनलोड कर सकते हैं। जो all india quota के लिए बुक है उसमें चॉइस लिस्ट दे रखी है 2024 के लिए, round wise, category wise cut off दे रखी है, जिससे आप ये देख सकते हैं कि पिछली कौन सी ऑल इंडिया रैंक पर कौन सा कॉलेज मिला था और आपकी इस बार ऑल इंडिया रैंक क्या है, उस पर कौन सा कॉलेज मिल सकता है, आप ये देख सकते हैं। इसमें state wise, round wise counselling process दिया गया है और fees और बॉन्ड के बारे में भी जानकारी दी गई है। इसके अलावा और भी सारी काफी इंफॉर्मेशन है। चॉइस लिस्ट दे रखा है, इस प्रकार से आप 2024 की चॉइस कर सकते हैं इसमें। इसके बाद में कैटेगरी वाइज कट ऑफ दे रखी है, कॉलेज वाइज कट ऑफ दे रखी है, राउंड वाइज कट ऑफ दे रखी है। एम्स जिपमर के बारे में अच्छी तरह से समझाया गया है, सेंट्रल पूल कोटा के बारे में इसमें इंफॉर्मेशन दी गई है, counseling प्रोसेस के बारे में दी गई है। ऐसे ही स्टेट की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। अलग अलग स्टेट की fees, seat matrix, previous year की कट ऑफ, counseling प्रोसेस अलग अलग स्टेट का अलग अलग होता है, क्या है उसका चॉइस लिस्ट कैसे फिल करनी है, किस ऑर्डर में फिल करनी है, डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट क्या है। ऐसे ही ayush और वेटनरी की बुक में भी ये सारी की सारी चीजें अवेलेबल हैं। इसको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मोर पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस प्रकार का लिंक मिल जाएगा आपको तीनों बुक्स का, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं और हमारी वेबसाइट है www.chopraeducation.in से भी इनको डाउनलोड कर सकते हैं आप। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे और आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब हम बात करें एमसीसी की counseling कब स्टार्ट होगी, तो जैसा कि आपको पता है अभी नीट का रिवाइज्ड रिजल्ट आज शाम तक आ सकता है या फिर कल शाम तक आ सकता है। तो आज और कल में ये रिजल्ट जरूर आ जाएगा क्योंकि इसमें ज्यादा समय नहीं लगता है। तो ये आज और कल में रिजल्ट आ जाएगा। तो ये counseling अगस्त में चली जाएगी, यानी कि ये 3 से 5 अगस्त के बीच में स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। इसके registration 3 से 5 अगस्त के बीच में स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। ये इतना लेट क्यों होगा, इसके लिए मैं आपको बता देता हूं कि एमसीसी द्वारा अभी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, जो दिव्यांग कैंडिडेट हैं, उनके लिए एक नोटिस जारी किया जाएगा और ये नोटिस तकरीबन स्टार्टिंग डेट से 10 डेज बिफोर किया जाता है। इसमें जो दिव्यांग कैंडिडेट्स हैं उनके सर्टिफिकेट इश्यू के लिए सेंटर्स से अलॉट हैं और उन सेंटर्स पर ऑनलाइन उनको अप्लाई करना है, वहां से ऑनलाइन सर्टिफिकेट बनवाना है। तो ये इसके लिए कम से कम भी 10 दिन का समय दिया जाता है इन कैंडिडेट्स को। अगर ये 10 दिन का समय भी नहीं दिया जा रहा है, 7 दिन का समय भी दिया अगर जाता है और कल भी इसका नोटिस आता है, तो ये counseling 3 अगस्त से पहले स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी नहीं लग रही है अभी। हाँ, इसका शेड्यूल जो रिजल्ट है जारी होते ही आ सकता है और शेड्यूल आने के बाद में ये जहां तक पॉसिबिलिटी है 3 से 5 अगस्त के बीच में स्टार्ट हो सकती है। शेड्यूल आने की डेट ये जल्दी अनाउंस हो सकती है। ये हो सकता है कि ये 28 जुलाई के नियर बाई शेड्यूल डिक्लेयर हो जाए या 27 के नियर बाई डिक्लेयर हो जाए, लेकिन इससे पहले जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, दिव्यांग कैंडिडेट हैं, उनका ये मैसेज जरूर आएगा, उनका नोटिस आएगा कि अभी इन सेंटर्स पर ये ऑनलाइन स्टार्ट हो गए हैं सर्टिफिकेट बनवाना, तो जो विकलांग कैंडिडेट हैं उनको वहां जाना पड़ेगा और उस सेंटर पर सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा। वहां ये सारा ऑनलाइन ही होता है, लेकिन सेंटर पर कैंडिडेट को उपस्थित होना जरूरी है। तो ये अगर पिछली बार का हम देखें इसमें, तो पिछली बार 5 जुलाई 2023 को ऐसा नोटिस आ गया था पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए, जिसमें ये लिखा था कि ये ऑनलाइन मोड पर सर्टिफिकेट बनवाने हैं और सर्टिफिकेट बनवाने के जो सेंटर हैं उसकी लिस्ट दे दी जाएगी यहाँ पर। तो उस सेंटर पर जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं उनको ये सर्टिफिकेट बनवाना है। जो नीट स्क्रीनिंग सेंटर है वो ओपन होने के बाद में आप सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं जो दिव्यांग कैंडिडेट्स हैं। अब जो पिछला एक बार स्टार्ट होने का भी देख लेते हैं, तो 20 जुलाई से स्टार्ट हुई थी counseling, लेकिन पिछली बार ये नोटिस है वो 5 जुलाई को ही आ गया था। पहले 15 जुलाई को स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी हो रही थी, लेकिन वो चेंज करके 5 दिन और बढ़ा दिया था। तो हम मान रहे हैं कि ये जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स का नोटिस है वो 10 डेज बिफोर दिया जाता है और 10 डेज बिफोर दिया जाएगा तो ये 3 अगस्त से लेके 5 अगस्त के बीच में स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। तो जैसे ही इसका शेड्यूल आएगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल पे बने रहें और रिजल्ट जैसे ही डिक्लेयर होगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।